सभी भाईयों को मेरा नमस्कार आज हम बात कर रहे हैं जैसा आप सब लोग कभी जो भी कैचुवा खरीदने वाले लोग है तो मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया देना चाहरा हूँ कि आपको जो कैचुवा का रेट है जनरली क्या होता है कोई 100 रुपे किलो दे रहा है कोई 200 रुपे किलो दे रहा है कोई 500 रुपे किलो दे रहा है तो इसको कैचुवा कहां से लेना चाहिए अब मैं यह दिखाना चाहरा हूँ जैसे यह कैचुवा आपको दिखाई दे रहे हैं थोड़े से ये 200 रुपे किलो आप इसको समझ सकते हो और अगर इसको छाटके आप ले रहे हो तो इसको आपको फिर 300 रुपे किलो 500 रुपे किलो उस रेंज में आप इसको जैसा भी कहीं से मिलते हैं उसे साब से आप इसको ले सकते हो पर जनरली इस चीज का बहुत जादा ध्यान रखें और बात करके लें कि आपका कैचुवा जो है कितना निकलेगा एक किलो के अंदर और मैं आपको calculation बहुत अच्छे से समझा देता हूँ अगर आप एक किलो कैचुवा ले रहे हैं और अगर आपको कोई 100 रुपे किलो दे रहा है तो उसमें 3000 कैचुए होने चाहिए almost minimum calculation है बट इसमें एक चीज और है जो आपको ध्यान देने वाली है कि हमेशा कोसिस करें कि आपको कोई 100 रुपे किलो दे रहा है और उसमें 1000 कैचुए भी निकल रहे हैं 800,000 कैचुए भी निकल रहे हैं तो वो ज़्यादा बेस्ट है आपके लिए क्योंकि उसमें साथ में अंडा भी आता है मालो कोई चीज आप 300 रुपे खरीद रहे हैं 300 के रेट में कैचुए खरीद रहे हैं और तो उसके अंदर क्या होगा आपको 3000 कैचुए तो मिल गए लेकिन जो अंडे हैं वो कम आए आपके पास में तो इसलिए ये कोशिस करें कि जहां से भी कैचुए खरीद रहे हो आप उसको सस्ते में लेने की कोशिस करें और हमेशा इस बात को कोशिस करें कि जो नए लोग काम कर रहे हैं जिनका छोटा सैट आप है उनसे हमेशा ले है क्योंकि मैं ने ये देखाया जब भी आप बड़े किसी सैट आप वाले से ले रहे हो, खरीद रहे हो आप मैंने कही लोगों से बात करके देख लिए जिनका बड़ा बड़ा सैट आप है वो हमेशा आपको महगा कैचुवा देते हैं महगा कैचुवे से मेरा मतलब वो आपको उसी कैचुवे को जो लोग दूसरा 100 रुपे किलो में आपको दे रहे होंगे वो लोग 300-300 रुपे किलो में दे रहे हैं और ये मैंने सारा आपको समझ लीजे दिल्ली NCR सारा स्टेडी कर लिया है दिल्ली NCR स्टेडी करके मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि अगर आप कहीं से भी बड़ा जिसका सेटप है आदमी का उससे कैचुवा खरीद रहे हैं तो वो 100 रुपे किलो वाले को ही 300 रुपे किलो के हिसाब से बेख रहे हैं तो आप हमेशा इस बात का ध्यान दें कि जब भी आप कैचुवा खरीद रहे हैं तो आप उसको सस्ते में लेने की कोशिस करें ऐसे बिल्कुल ना खरीद हैं कि कोई आपको 300 रुपे किलो दे रहा है अगर आप लेकिन ये बात हमेशा ध्यान दें कि जितना सस्ता लेंगे, वो कुछ भी हो उसके अंदर, कुछ भी से मेरा मतलब एक खाद अगर बना हुआ होगा और कैचुवा उसके अंदर होएंगे, तो अंडे भी साथ में जादा से जादा आएंगे आपके पास में, तो वो हाँ तो मैं आसा कर रहा हूँ भाई लोगों, आप लोगों को ये चीज सब समझ आगी होगी, और कैचुवा खरिदते समय जो मैंने आपको बताया है, कि सस्ते से सस्ता खरीद है, और कोसिस करें जिसका छोटा सेट अप हो, उससे बात करके कैचुवा लें, बड़े वाले स आप नाम नहीं लेना चाहरा, बट ये जो मेरट से दो-तीन लोग हैं, ये खास तोर से महगा कैचुवा बेक रहे हैं, तो इस चीज का विसेष्ट्य ध्यान दें, आपको आसपास दूसरी सस्ता मिल याएगा, पर दिल्ली NCR में जो मेरट का है, ये लोग हमेशा महगा बेक रहे हैं, मैं इसलिए नहीं बता रहा है, मेरा उनसे कोई किसी तरह का गिला सिक्वा नहीं है, किसी से भी, पर उनमें से किसी के पास भी अगर आप जा रहे होएंगे, तो ट्राइ करके देख लेहां, जो कैचुआ आपको सौड़ेट सो रोपे किलो इजीली मिल सकता है, उस धाइस को द्राइड को सकता है, यह पास भी आपको समझे को सकता है, कुछ लोगों को हो सकता है, इस बलगी लगे केसी को बाहिए उनमें, जो लो लोग खरीदना चाहा रहे हैं, पर इसम सलौझे यह थि. दे दूँगा मैं आपको आके सेट अब भी करा दूँगा तो उसके हिसाब से उनसे कंसल्टेंसी के नाम पर महेंगा के चुआ ना खरी दें इसमें कोई कंसल्टेंसी नहीं होती खिर सिर्फ गोवर को 10-15 दिन आपको ठंडा करना करना होता है कुवर किसी भी यह जो पीरियड बताते हैं कोई आपको कहेगा ताजा गोवर होए 10 दिन पुराना होई कोई कहता 25 दिन पुराना होई वह आपका जो है दो तीन महीने का हो तो अज़ादा अच्छा है पर अगर आप इससे भी ज़्यादा का ले रहे होंगे तो कोई ऐसा लॉस नहीं होएगा आपको हाँ अमेशा उसको ठंडा जरूर करें दस पंदे दिन पानी मार मार के काट काट के और इसमें कोई साइंस नहीं है तो सभी भाईयों को मेरा नमस्कार धन्यवाद सभी से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कॉमेंट करें और शेयर करते रहे